हाय गाइस, कैसे हो? तो गाइस इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, जैसे आप यहाँ पे अपना password reset करते हैं, password डालने के बाद जैसे ही आप रीसेट करते हैं तो आपको create a new password that you haven't use before. तो गाइस आपको यहाँ पे कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम तब देखने को मिलती है जब आप, आपने जो भी password यहाँ पे एंटर किया है वो password आप ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं पहले इस अकाउंट में, तब आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको क्या करना है, उससे थोड़ा डिफरेंट password यहाँ पे रखना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये जो मैंने password डाला हुआ है वो मैं पहले कभी instagram में यूज़ कर चुका हूँ, इस वजह से मैं इस password को दोबारा नहीं रख सकता हूँ। तो आपको यहाँ पे थोड़ा कुछ चेंजेस कर देना है, क्योंकि मुझे पता है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा चेंजेस कर देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे एट द रेट डाल देता हूँ। तो आपको थोड़ा बहुत चेंजेस कर देना है आपको अपने password में, उसके बाद आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। मेरे कहने का मतलब है आपको वो password नहीं डालना है यहाँ पे जो आप पहले instagram में यूज कर चुके हैं, ठीक है। तो उसके बाद अब आपको क्या करना है, रीसेट password पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप रीसेट password पे क्लिक कर देंगे उसके बाद आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। जैसे आप रीसेट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉब्लम फिक्स हो चुकी है और यहाँ पे password चेंज हो चुका है। ये मेरा ऐप का इंटरफेस है, इस वजह से तो मेरा password चेंज हो चुका है। और यहाँ पे कुछ इस तरह का एरर इसलिए देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पे मेरी आईडी लॉगिन हो लॉग आउट हो चुकी है। तो अब मुझे यहाँ पे लॉगिन करनी होगी, तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। डाल दिया है मैंने यहाँ पे यूज़र नेम password डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे मेरी जो आईडी है लॉगिन हो चुकी है। और यहाँ पे ये इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि मेरे अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन इनेबल है, तो मैं इसे डाल देता हूँ। आपको ये देखने को नहीं मिलेगा अगर आपके अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन इनेबल नहीं होगा तो। तो मेरे अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन इनेबल है, इस वजह से ये देखने को मिल रहा है। आपकी आईडी डायरेक्टली लॉगिन हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से जो है आप इस प्रॉब्लम को जो है ठीक कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आया होगा।